Hello Children, चलिए आज हम एक और पोयम पढ़ते हैं, जिसका नाम क्या है आपने सोचा इसको शीप को देखकर, ये है बाबा ब्लैक शीप, ब्लैक शीप कौनसी है, शीप क्या होती है, ये होती है शीप, ये ब्लैक इलर की है, तो ब्लैक शीप हो गई, बाबा, अब ये मैन इसे पू black ship have you any wool क्योंकि जो इसके hair होते हैं उनको cut करके wool बनती है तो यह man इसे पूछ रहे क्या तुम्हारे पास wool है तो यह क्या reply करती है yes sir yes three bags full के three bags full बिलकुल मेरे पास one two three तुम्हारे तुम्हारे पास अब यह किसके लिए है one for my master and one for his name जो one bag है वो तो उसके मालिक के लिए है और जो एक और bag है वो उसकी wife के लिए है यानि के master की wife के लिए है and one for the little boy who lives down the lane और एक छोटे से boy के लिए है जो lane में जाके गली में जाके बहुत आगे रहता है ठीक है ना अब अच्छा लगिएगा ना poem पढ़ना Baba black sheep have you any wool yes sir yes sir three bags full one for my master and one for his dame and one for the little boy who lives down the lane जो गली में बहुत दूर रहता है आपको यह poem अब पढ़के लिए हैं कि खोब मज़ा आएगा क्योंकि आपको पता चल गया है कि कैसे बनी है यह thank you क्योंकि यह